हेलो दोस्तों, microsoft excel से आप स्टूडेंट सॉफ्टवेयर किस तरह से बना सकते हैं और साथ ही इसके ज़रिए आप स्टूडेंट की एंट्री किस तरह से कर सकते हैं, इसके बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ। इससे पहले मैंने Microsoft Access से अकाउंटिंग और इन्वेंट्री सॉफ्टवेयर बना के दिखाया था, जहाँ से आप कंपनी के सारे डिटेल की एंट्री ले सकते हैं। इसके साथ साथ एक्सेल से आप लॉगिन पेज किस तरह से बना सकते हैं और इसके साथ होम पेज, जहाँ पर ग्राफिक्स मेनू बार और उस पर क्लिक करके उस पर स्टूडेंट के डिटेल और रिजल्ट की एंट्री आप ले सकते हैं। इसके साथ साथ मैंने Microsoft Access से एक ऑटो फिल बिलिंग फॉर्मेट बना के दिखाया था, जहां से आप कंपनी के सेल इनवॉइसिंग के साथ साथ परचेज इनवॉइसिंग भी ले सकते हैं और उसे सेव करके प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। बाद में इसके रिपोर्ट को आप जनरेट भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ मैंने एक्सेल शीट में एक वेबसाइट किस तरह से बनाया जाता है इसके बारे में भी आपको बताया है और इस वेबसाइट को दूसरे वेबसाइट से आप लिंक कैसे कर सकते हैं इसके बारे में मैंने डिटेल में आपको बताया है। और साथ ही मैंने एक्सेल में एक होम पेज किस तरह से बना सकते हैं और उसमें एडवांस मेनू बार किस तरह से लगा सकते हैं ये भी आपको मैंने बताया है। आज मैं बात करने वाला हूँ कि स्टूडेंट सॉफ्टवेयर आप एक्सेल से किस तरह से बना सकते हैं और इस पर एंट्री किस तरह से ले सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, मैंने एक्सेल सॉफ्टवेयर के लिए यहाँ पे GDA Zone नाम से एक आइकॉन बनाया है। इस आइकॉन को मैंने किस तरह से बनाया है मैंने पिछले वीडियो में बता चुका हूँ। जैसे मैंने इसे क्लिक किया, यहाँ पे आप देखेंगे मेनू बार आपको तैयार होके आए हैं। इस मेनू बार में आप क्लिक करके आप स्टूडेंट के सारे डिटेल की एंट्री ले सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ क्लिक किया, यहाँ पे मैंने कुछ एंट्री लिए हैं। यहाँ पे शो रिजल्ट के एक बटन बनाया गया है, इस पर क्लिक करके आप स्टूडेंट के रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। किसी भी एक बटन पे क्लिक करके आप उस पार्टिकुलर स्टूडेंट के रिजल्ट को शो कर सकते हैं और न्यू बटन पे क्लिक करके स्टूडेंट के न्यू एंट्री आप यहाँ पे ले सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे स्टूडेंट के एक एंट्री करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे father's name, mother's name, class, उसके बाद date of birth, date of birth मैं यहाँ डाल देता हूँ। उसके बाद जेंडर, स्कूल नेम, एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर, इस तरह करके आप एंट्री ले सकते हैं। उसके बाद रिजल्ट में जाकर यहाँ से क्लिक करके आप रिजल्ट पे जा सकते हैं। यहाँ पे न्यू एंट्री आप पे क्लिक करके यहाँ पे स्टूडेंट के रिजल्ट के एंट्री आप ले सकते हैं। यहाँ पे रिजल्ट के मार्क्स मैं एंट्री कर लेता हूँ। आप देखेंगे टोटल और इसके स्टेटस आपको दिखेंगे, पास या फेल। तो इस तरह करके आप डिलीट भी कर सकते हैं, यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं और जितनी एंट्री आप चाहें यहाँ से ले सकते हैं, साथ ही डिलीट भी कर सकते हैं। और मेन्यू में जाके आप डायरेक्ट रिजल्ट या डिटेल को शो कर सकते हैं, देख सकते हैं। यदि आपको ये सभी फॉर्मेट और सॉफ्टवेयर चाहिए तो आप प्लीज़ हमें कमेंट करें, मैं इसे आपको प्रोवाइड करूँगा।